नमस्कार दोस्तों, मैं Arvind कुमार वैष्णव। आज हम पढ़ेंगे अफ्रीका महाद्वीप, Afrika continent. इससे पहले एशिया महाद्वीप मैंने बता दिया है पहले वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा हो तो आप वो वीडियो देख लेना। देखिए, किसी भी महाद्वीप को हम पढ़ते हैं तो उसके बारे में जो मुख्य चीजें होती है, जहाँ से प्रश्न बैठते हैं, वो चीजें मैं बताऊंगा, वरना महाद्वीप अथा विस्तार है, पढ़ते रहो पढ़ते रहो, कमी नहीं है, ज्ञान का कभी अंत नहीं होता। ज्ञान महासागर है, अथा महासागर, कितना भी आप डूबो इसमें डूबते ही जाओगे। तो आप वो चीज मैं आपको बताऊंगा जहां से प्रश्न बैठने की संभावना रहती है और आज यहाँ से प्रश्न बैठने के चांस आपके पूरे रहेंगे। ठीक है, तो हम बात करेंगे अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप क्षेत्रफल और जनसंख्या में दूसरा स्थान रखता है और सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप है। सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका। लगभग चौपन देश बताते हैं इसमें। तो देखिए, अफ्रीका महाद्वीप दूसरा बड़ा महाद्वीप है क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों में। ठीक है, सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप। अब अफ्रीका को क्या बोलते हैं? अंध महाद्वीप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अंध महाद्वीप। अंध महाद्वीप क्योंकि बहुत समय तक तो पता ही नहीं लगा कि ऐसा कोई महाद्वीप भी है क्या इस संसार में। फिर पता लगा बहुत ही पिछड़ा हुआ महाद्वीप है। अगर पिछड़े श्रेणी की हम बात करें तो अफ्रीका महाद्वीप बहुत पिछड़ा हुआ है, तो इसे हम बोलते हैं अंध महाद्वीप। और इसे हम बोलते हैं आशा का महाद्वीप। आशा का महाद्वीप क्यों बोलते हैं? क्योंकि आगे नीचे अफ्रीका महाद्वीप की जमीन के अंदर बहुत सारा सोना, हीरा की हीरे के खाने अंदर हैं उसके अंदर। तो अगर भविष्य में कहीं सोना खत्म हो जाएगा तो अफ्रीका महाद्वीप से हमें सोने, हीरे, जवाहरात की प्राप्ति होगी, इसलिए इसे आशा का महाद्वीप कहते हैं। लेकिन इसे निराशा का महाद्वीप भी कहते हैं। क्यों? मैंने कहा ना, क्योंकि बहुत पिछड़ा हुआ महाद्वीप है, यहाँ पे आर्थिक स्तर बहुत कमजोर है और जनजातियां पाई जाती है, बहुत खराब स्थिति इनकी है ना। अगर आपने कहीं फोटो देखा हो, पतला सा कोई बच्चा हो और काले रंग का हो, तो वो अफ्रीका का ही होगा, ऐसा आप मान के चलो। ठीक है, तो क्या बोलते हैं इसे? अंध महाद्वीप, आशा का महाद्वीप और निराशा का महाद्वीप। ठीक है, अब मुख्य प्रश्न, जिब्राल्टर जल संधि, पहला ही पॉइंट, जिब्राल्टर जल संधि बहुत बार पूछा गया। देखिए मैप बना रखा मैंने अफ्रीका का, ये देखिए अफ्रीका महाद्वीप है, ऊपर यूरोप है, फिर ये एशिया है ना, बीच में यूराल पर्वत आ गया है ना। ठीक है, ये वाला यूरोप हो गया, ये अफ्रीका, ये वाला एशिया हो गया। ठीक है, इधर क्या है पूरी साइड में भूमध्य सागर है ना, ये भूमध्य सागर। इधर क्या है ऐसा आकार का अटलांटिक महासागर है ना, ऐसा आकार का अटलांटिक महासागर है, बता रखा मैंने। ठीक है, और यहाँ पे क्या लाल सागर है। ठीक है, और बाकी आगे एशिया महाद्वीप चल रहा है आगे। ठीक है, तो अब याद देखियो, अटलांटिक सागर और भूमध्य सागर, अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ने के लिए बीच में जल संधि बनी। यहाँ पे जल संधि, जल संधि हमेशा दो महासागरों को जोड़ती है, दो सागरों या महासागरों को जोड़ती है और दो स्थल भागों को अलग करती है। अब ये भी स्थल भाग, ये भी स्थल भाग, तो अफ्रीका और यूरोप को तो क्या करती है, अलग करती है ये संधि, है ना। और अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है ये संधि। ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे तो समझिए कौन संधि है, जिब्राल्टर जल संधि। इसे नाम क्या दिया गया, जिब्राल्टर जल संधि। जिब्राल्टर जल संधि क्या करती है कि अफ्रीका और यूरोप को अलग करती है। यहाँ पे संधि बना दी मैंने, कौन सी, जिब्राल्टर। कौन संधि बनाई, जिब्राल्टर जल संधि। ठीक है, तो ये जल संधि क्या करेगी, यूरोप और अफ्रीका यानी स्थल भागों को अलग करेगी। तो अब अफ्रीका और यूरोप को अलग करती है, अफ्रीका यूरोप महाद्वीप को। देश कौन से, तो यहाँ पे मोरक्को और यहाँ पे स्पेन, तो स्पेन मोरक्को को अलग करती है। ठीक है, और अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है, यानी भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। कौन सी जल संधि, जिब्राल्टर जल संधि। वापस रिपीट करते हैं, जिब्राल्टर जल संधि भूमध्य सागर अटलांटिक महासागर जोड़ती है। ये रहा भूमध्य सागर अटलांटिक महासागर, इनको दोनों को जोड़ती है और अफ्रीका यूरोप को अलग करती है, और यूरोप अफ्रीका महाद्वीप को अलग करती है। देश यहाँ का मोरक्को और यहाँ का स्पेन, तो स्पेन मोरक्को देश ऑप्शन मिले तो ठीक है, ओके।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिब्राल्टर जल संधि को भूमध्य सागर की कुंजी कहते हैं। बहुत बार पूछा गया छोटे छोटे एग्जामों में, भूमध्य सागर की कुंजी, भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं? जिब्राल्टर जल संधि को कहते हैं। clear है, ठीक है। फिर बात करेंगे स्वेज नहर। स्वेज नहर कौन से देश में? मिस्र में। देखिए यहाँ पे लाल सागर है, यहाँ पे अटलांटिक महासागर, आगे ये अपने इंडिया वगैरह ये आगे। तो देखिए यहाँ से कोई जलयान अगर जाता था, समझिए बात क्यों बनी स्वेज नहर, जलयान यहाँ जाता था तो पहले ऐसे ऐसे होके ऐसे ऐसे होके यहाँ होके यहाँ होके यहाँ आना पड़ता था उसको, ठीक आना पड़ता था, बहुत लंबी दूरी तय करनी पड़ती थी। इसलिए उन्होंने क्या किया, यहाँ लाल सागर और भूमध्य सागर दोनों के बीच में यहाँ पे नहर बना दी और उसका नाम दिया गया स्वेज नहर। क्या नाम दिया गया? स्वेज नहर। क्या नाम दिया गया? स्वेज नहर। तो यहाँ की दूरी कम हो गई, जलयान सीधा यहाँ से जाने लग गया। तो भूमध्य सागर लाल सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? स्वेज नहर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद होनी चाहिए। तो स्वेज नहर मिस्र के अंदर है, भूमध्य सागर व लाल सागर जोड़ती है किसको? भूमध्य सागर व लाल सागर जोड़ती है स्वेज नहर। ये बना बता दिया मैंने ना, भूमध्य सागर लाल सागर जोड़ती है, ठीक है। निर्माण कब हुआ इसका? अठारह सौ उनसत्तर, eighteen fifty nine, अठारह सौ उनसाठ सॉरी है ना, एटीन फिफ्टी नाइन, अठारह सौ उनसाठ में फर्डिनेंड डी लेसेप्स द्वारा शुरू किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अठारह सौ उनसाठ में फर्डिनेंड डी लेसेप्स द्वारा स्वेज नहर का निर्माण शुरू किया गया। स्वेज नहर किसको जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर जोड़ती है। निर्माण शुरू हुआ था इसका अठारह सौ उनसाठ में फर्डिनेंड डी लेसेप्स द्वारा शुरू किया गया था और दस साल बाद पूरी हुई अठारह सौ उनसत्तर में, एटीन सिक्सटी नाइन में इसका निर्माण कार्य पूर्ण हुआ, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में मिस्र द्वारा इसका राष्ट्रीयकरण कर लिया गया। उन्नीस सौ छप्पन में मिस्र द्वारा स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कर लिया गया, यानी यहाँ पे कोई जलयान आएगा, यहाँ पे रुकेगा, तो यहाँ पे देश है मिस्र, तो यहाँ पे उसको रुकना पड़ेगा, यहाँ पे इसको जो भी टैक्स होगा वो देना पड़ेगा, ठीक है, किराया देना पड़ेगा, ठीक है। और एक सौ बासठ किलोमीटर लंबी है, इंपॉर्टेंट है, सभी चीजें आपको याद होनी चाहिए। रिपीट करते हैं, स्वेज नहर मिस्र देश के अधीन है, भूमध्य सागर लाल सागर जोड़ती है। निर्माण शुरू हुआ था अठारह सौ उनसत्तर में फर्डिनेंड डी लेसेप्स द्वारा, अठारह सौ उनसत्तर में पूरा हुआ निर्माण। उन्नीस सौ छप्पन में राष्ट्रीयकरण कर लिया गया मिस्र द्वारा और एक सौ बासठ किलोमीटर लंबी है। अब एक पर्वत बताया था मैंने, जब विश्व के पर्वत मैंने बताए थे, एटलस पर्वत। एटलस पर्वत अफ्रीका में पड़ता है, तीन देशों में, Morocco, Algeria, Tunisia, Morocco, Algeria, Tunisia. और सर्वोच्च चोटी चोटी है टोबुकल, टोबू बोलता है, बताया था मैंने इसे, याद करो। तो एटलस पर्वत कौन तीन देशों के अंदर अफ्रीका के, मोरक्को, अल्जीरिया, ट्यूनिशिया, याद होना ही चाहिए आपको। Morocco, Algeria, Tunisia, Morocco, Algeria, Tunisia. सर्वोच्च चोटी Toubkal, all the best movie का डायलॉग नहीं है, टोबू बोलता है, तो सर्वोच्च चोटी टोबुकल, ठीक है। फिर ड्रेकन्सबर्ग पर्वत भी यहाँ पे, ड्रेकन्सबर्ग पर्वत ये भी अफ्रीका में है, ठीक है। और सर्वोच्च चोटी इसकी देवाना एंट लेने आना, देवाना एंट लेने आना, दवा रात को लेट ले आना, इसे बताया था मैंने आपको, याद हो तो, तो देवाना एंट लेने आना, देवाना एंट लेने आना। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे और पढ़ते हैं। आगे हम कुछ विशेष बिंदुओं की बात करते हैं तो देखिए सहारा मरुस्थल। सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, क्योंकि सहारा क्या होता है, बड़ा होता है। गाना नहीं है, बेदर्दी से प्यार का सहारा ना मिला, ऐसा बिछड़ा वो मुझको दोबारा ना मिला। तो सहारा क्या होता है, बड़ा होता है मतलब। तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, सहारा मरुस्थल, ठीक है। यहाँ पर लाल रंग की मिट्टी पाई जाती है। कैसी मिट्टी पाई जाती है, लाल रंग की मिट्टी पाई जाती है, इसलिए इसे रेड डेजर्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं, रेड डेजर्ट भी कहते हैं, लाल रंग की मिट्टी पाई जाने के कारण, ठीक है। फिर अल अजीजिया, सहारा मरुस्थल में एक स्थान था स्थान है अभी भी अल अजीजिया, लीबिया देश में। कौन से देश में? लीबिया देश में अल अजीजिया, जो विश्व का सबसे गर्म स्थान हुआ करता था। ठीक है, तो अल अजीजिया लीबिया में है, सहारा मरुस्थल में स्थित है, जो विश्व का सबसे गर्म स्थान था। तो रिपीट करते हैं, सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल। ठीक है, यहाँ पर लाल रंग की मिट्टी पाई जाती है, इसलिए इसे रेड डेजर्ट कहते हैं। ठीक है, अल अजीजिया सहारा मरुस्थल में स्थित स्थान है, अल अजीजिया लीबिया देश में है, सहारा मरुस्थल में स्थित विश्व का सबसे गर्म स्थान था। ठीक है, फिर आगे हम बात करें विक्टोरिया झील, अफ्रीका महाद्वीप में है विक्टोरिया झील, तीन देशों में है, Kenya, Uganda, Tanzania. Kenya, Uganda, Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania. Africa के तीन देशों में विक्टोरिया झील, केन्या, युगांडा, तंजानिया। यहाँ से विषुवत रेखा गुजरती है, भूमध्य रेखा, जीरो डिग्री रेखा, है ना। तो वैसे वे विषुवत रेखा, विक्टोरिया झील से विषुवत रेखा, विक्टोरिया झील से विषुवत रेखा, अफ्रीका महाद्वीप से तीनों रेखाएं गुजरती हैं, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा, तीनों रेखाएं गुजरती है। ठीक है, तो विक्टोरिया झील केन्या, युगांडा, तंजानिया तीन देशों में अफ्रीका के, और यहाँ से विषुवत रेखा यानी भूमध्य रेखा या जीरो डिग्री रेखा गुजरती है। और विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ है? तो ऑस्ट्रेलिया में, बता रखा पहले मैंने, विक्टोरिया मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में, जबकि विक्टोरिया झील अफ्रीका में। ठीक है, फिर हम बात करें नील नदी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विक्टोरिया झील से निकलती है। वैसे नील नदी दो धाराओं के रूप में निकलती है, कभी अगर नदियां पढ़ूंगा तो बताऊंगा विस्तार से, तो अभी के लिए इतने याद करना आपको, विक्टोरिया झील से नील नदी का उद्गम होता है। तो नील नदी विक्टोरिया झील से निकलती है। विश्व की सबसे लंबी नदी, विश्व की सबसे लंबी नदी, बड़ी नदी नहीं है ध्यान रखना, विश्व की सबसे लंबी नदी की बात करें, ठीक है, नील नदी। नील नदी पर मिस्र देश में आसवान बांध बनाया, बनाया गया है। कौन सा बांध? आसवान बांध बनाया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको याद होना ही चाहिए। नील नदी पर कौन, मिस्र में कौन सा बांध बनाया गया? आसवान बांध बनाया गया। रिपीट करते हैं, नील नदी उद्गम होता है विक्टोरिया झील से, विश्व की सबसे लंबी नदी, बड़ी नदी नहीं है ना, विश्व की सबसे लंबी नदी। और नील नदी पर मिस्र में आसवान बांध बनाया गया है। ठीक है, अब नोट लगाइए, पॉइंट लिखने आपको। देखिए, विश्व की सबसे बड़ी नदी अपवाह क्षेत्र में, अपवाह क्षेत्र यानी जैसे कोई नदी निकल रही है, फिर यहाँ से ये और सहायक नदियाँ इससे जुड़ गई और अपवाह क्षेत्र बड़ा बन गया, तो अपवाह क्षेत्र के हिसाब से कौन सी नदी बड़ी है? तो नील नदी नहीं है, अमेजन है। कौन सी नदी है? अमेजन नदी है। अपवाह क्षेत्र के हिसाब से अमेजन नदी सबसे बड़ी है, जबकि विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी, इस बात का आप ध्यान रखें। तो विश्व की सबसे बड़ी नदी यानी अपवाह क्षेत्र में अमेजन नदी। ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप से तीनों रेखाएं गुजरती है, बता दिया मैंने, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा। ठीक है, ओके। मिस्र देश के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। मिस्र राजधानी क्या है इसकी? काहिरा। क्या राजधानी है? काहिरा। ठीक है, उपनाम क्या है? एशिया यूरोप का जंक्शन और नील नदी का वरदान इसे कहते हैं, पूछा गया परीक्षा में। मिस्र को क्या कहते हैं? देखिए मिस्र की राजधानी क्या? काहिरा। इसे क्या बोलते हैं? एशिया यूरोप का जंक्शन। क्या बोलते हैं? एशिया यूरोप का जंक्शन। मिस्र देश को बोलते हैं एशिया यूरोप का जंक्शन। और क्या बोलते हैं इसे? नील नदी का वरदान। मिस्र देश को कहते हैं नील नदी का वरदान। ठीक है, फिर एक छोटा सा देश और है मॉरिशस। मॉरिशस की राजधानी क्या है? पोर्ट लुइस। पहले मॉरिशस की राजभाषा भी हिंदी थी, एक बार पूछा गया था, ये शायद रीट में आया था, किसमें आया था? तो मॉरिशस की पहले राजभाषा भी हिंदी थी, है ना। अब तो दो तीन चलती है वहाँ पे, हिंदी भी चलती है, अंग्रेजी भी चलती है, एक और चलती है। तो मॉरिशस राजधानी क्या है इसकी? Port Louis. मॉरिशस की राजधानी क्या? Port Louis. Port Louis. Screenshot लीजिए, आगे और करते हैं।
कुछ अन्य महत्वपूर्ण देशों की बात करते हैं तो देखिए अल्जीरिया। अल्जीरिया अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है। अफ्रीका का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो अल्जीरिया। कौन सा है? अल्जीरिया। कौन सा देश है? अल्जीरिया। पूछा गया सेकंड ग्रेड में सही दिया है ना, अल्जीरिया। तो अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है अल्जीरिया। फिर दूसरे देश की बात करें दक्षिणी सूडान। कौन सा देश? दक्षिणी सूडान। राजधानी क्या है इसकी? जुबा। क्या राजधानी है? जुबा। 2011 में ये अफ्रीका का चौपनवा देश बना था, है ना। दक्षिणी सूडान की राजधानी जुबा। 2011 के अंदर अफ्रीका का ही चौवनवा देश बना था। पहले सूडान का हिस्सा था, फिर सूडान से टूटकर दक्षिणी सूडान अलग देश बना 2011 में, अफ्रीका का चौवनवा देश, ठीक है। फिर बात करें नाइजीरिया। अफ्रीका में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? Nigeria. Very very important. Africa में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? नाइजीरिया। कौन सा देश है? नाइजीरिया। देखिए सर्वाधिक सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल के हिसाब से तो अल्जीरिया, जबकि जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया। कंफ्यूज नहीं होना ना, सबसे बड़ा देश अल्जीरिया और जनसंख्या में सबसे बड़ा देश तो नाइजीरिया। नाइजीरिया अफ्रीका में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया, ठीक है। इसकी राजधानी क्या है? अबूजा। नाइजीरिया की राजधानी क्या है? अबूजा। नाइजीरिया की राजधानी है अबूजा। क्या राजधानी है? अबूजा। अम्बुजा नहीं, अबूजा, ठीक है। इसे नाइजीरिया को क्या कहते हैं? नाइजीरिया को पॉम ऑयल देश भी कहते हैं। नाइजीरिया को पॉम ऑयल देश भी कहते हैं। यहाँ पे तेल पाई, तेल वाली नदियाँ पाई जाती हैं, इसलिए पॉम ऑयल देश भी कहते हैं। नाइजर नदी भी निकलती है यहाँ से, नाइजर नदी को बोलते हैं ऑयल नदी, है ना, तेल, तेल नदी बोलते हैं, ऑयल रिवर बोलते हैं। नदियाँ बताऊंगा तब बताऊंगा आपको। तो नाइजर नदी को तेल नदी या ऑयल रिवर भी बोलते हैं, तो इसलिए नाइजीरिया को बोलते हैं पॉम ऑयल देश, है ना। रिपीट करते हैं, नाइजीरिया अफ्रीका में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश, राजधानी अबूजा, इसे पॉम ऑयल देश भी कहते हैं नाइजीरिया को, ठीक है। फिर विशेष लगेगा आपको लिखना, सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा? तो एशिया। लेकिन सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला महाद्वीप, वृद्धि दर समझते हो ना, परसेंटेज में वृद्धि, वृद्धि दर। जैसे 2011 में जनसंख्या ये थी, 2021 में ये हो गई थी, कितनी वृद्धि हुई निकालते हैं गणित के अंदर। तो वृद्धि दर वाला महाद्वीप है अफ्रीका, सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप एशिया, जबकि सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला महाद्वीप कौन सा है? तो अफ्रीका। ये बात आपको लिखनी है। देखिए सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप एशिया और सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला महाद्वीप अफ्रीका, ठीक है। फिर अफ्रीका महाद्वीप है, ऐसे अफ्रीका है तो समझो बात को। तो यहाँ पे तीन रेखाएं गुजरती, तीनों, ये ऊपर वाली मकर की रेखा, भूमध्य रेखा और फिर मकर रेखा, तीनों रेखाएं गुजरती है। एकमात्र महाद्वीप अफ्रीका है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती है। देखिए कर्क रेखा को भारतीय एक नदी दो बार काटती है, क्या नाम उसका? माही नदी, सभी जानते हो। लेकिन मकर रेखा को और इसको भूमध्य रेखा को मकर रेखा कौन सी नदी काटती है भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए भूमध्य रेखा को अफ्रीका की नदी है कांगो, कांगो या जायरे, दोनों नाम याद करने आपको। तो देखिए भूमध्य रेखा को दो बार काटती है कांगो नदी या जायरे नदी। ये भूमध्य रेखा कौन सी नदी काटती है अफ्रीका की? कांगो नदी या जायरे नदी, कांगो या जायरे नदी। जबकि मकर रेखा को काटती है लिम्पोपो नदी। मकर रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती है? लिम्पोपो नदी। तो मकर रेखा को दो बार काटती है लिम्पोपो नदी। रिपीट करते हैं वापस, सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप एशिया, सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला महाद्वीप अफ्रीका। भूमध्य रेखा को दो बार काटती है कांगो या जायरे नदी, कांगो या जायरे नदी, ठीक है। मकर रेखा को दो बार काटती है लिम्पोपो नदी, दोनों अफ्रीका महाद्वीप में। तो देखिए कर्क रेखा दो बार भारतीय नदी काटती है राजस्थान वाली माही नदी, ठीक है। और भूमध्य रेखा दो बार काटती है कांगो या जायरे नदी, ठीक है। और मकर रेखा को काटती है लिम्पोपो नदी। अफ्रीका की दोनों नदियां हैं, ठीक है, वो तीनों रेखाएं अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती हैं, ठीक है, ये मैंने बता रखा आपको, ठीक है। फिर आगे हम बात करें तो देखिए जनजातियां कौन कौन सी पाई जाती है हम बात करें तो अफ्रीका महाद्वीप में जनजातियां पाई जाती है बहुत सारी, तो मुख्यतः तीन है, पिग्मी, बुशमैन और मसाई। वैसे बुद्धू जनजाति पाई जाती है एक, तो मुख्यतः तीन ही है, पिगमैन, बुशमैन और मसाई। तो देखिए पिगमैन जनजाति कहाँ पाई जाती है, थोड़ी थोड़ी बात कर लेते हैं। कांगो या जायरे बेसिन है, कांगो या जायरे नदी का जो क्षेत्र है वहाँ पे पाई जाती है पिग्मी जनजाति। तो कांगो या जायरे बेसिन यहाँ पर पिग्मी जनजाति पाई जाती है, जो विश्व की सबसे साहसी जनजाति कहते हैं इसे, सबसे साहसी जनजाति होती है, होती है राइट बहुत कम होती है इनकी, साढ़े चार साढ़े चार फुट होती है लगभग, लेकिन सबसे साहसी जनजाति किसे कहते हैं, पिग्मी जनजाति। कहाँ पाई जाती है, कांगो या जायरे नदी बेसिन के अंदर पाई जाती है। और हाथी मारती क्या करती है, हाथी को मारती है और केले खाती है। एक आदमी भी तीस चालीस केले खा जाता है, ऐसा कहते हैं <laughs> ऐसा कहते हैं। तो देखिए कांगो या जायरे बेसिन में पिग्मी जनजाति पाई जाती है, जो सबसे साहसी जनजाति होती है, साहस करती है, लंबाई कम है लेकिन फिर भी, और हाथी मारती है और केले खाती हैं। स्क्रीनशॉट लीजिए, बाकी बातें और करते हैं। जनजातियों की बात करें अगली जनजातियों की, देखिए बुशमैन जनजाति ये कहाँ पाई जाती है, कालाहारी मरुस्थल में। कहाँ पाई जाती है, कालाहारी मरुस्थल में। कालाहारी मरुस्थल मुख्यतः बोत्सवाना देश में है, बताया था पहले मैंने आपको। तो देखिए बुशमैन जनजाति पाई जाती है कालाहारी मरुस्थल में, और यहाँ पे कालाहारी मरुस्थल में शुतुरमुर्ग पाया जाता है जीव। कौन सा पक्षी, शुतुरमुर्ग पाया जाता है, जिसका अंडा विश्व का सबसे बड़ा अंडा होता है, लगभग इतना बड़ा ऐसे बताते हैं। तो कालाहारी मरुस्थल में शुतुरमुर्ग पाया जाता है, जिसका अंडा विश्व में सबसे बड़ा अंडा होता है शुतुरमुर्ग का, ठीक है। कहाँ पाया जाता है, कालाहारी मरुस्थल में। वो बुशमैन जनजाति भी पाई जाती है कालाहारी मरुस्थल में, ठीक है। फिर तीसरी जनजाति मसाई जनजाति, ये पाई जाती है पूर्वी अफ्रीका में, इधर वाली साइड में, पूर्वी अफ्रीका में बुशमैन, ये सॉरी मसाई जनजाति पाई जाती है पूर्वी अफ्रीका में, अफ्रीका के पूर्वी क्षेत्र में पाई जाती है मसाई जनजाति, ठीक है। फिर बात करें जोहान्सबर्ग, जोहान्सबर्ग को स्वर्ण नगरी कहते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद होना चाहिए आपको। स्वर्ण नगरी किसे कहते हैं, गोल्डन सिटी, तो किसे कहते हैं, जोहान्सबर्ग को। अमृतसर नहीं करना अभी यहाँ पे, है ना, ऑप्शन के आधार पे जोहान्सबर्ग होगा, ठीक है। तो जोहान्सबर्ग किसे कहते हैं, जोहान्सबर्ग क्या कहते हैं, स्वर्ण नगरी कहते हैं। स्वर्ण नगरी, कोई सोने के बहुत सारे खाने यहाँ पे, इसलिए इसे क्या कहते हैं, स्वर्ण नगरी कहते हैं, ठीक है। फिर नीचे नीचे देश है अफ्रीका के नीचे दक्षिणी अफ्रीका, कौन सा देश है, दक्षिणी अफ्रीका। यहाँ पे हीरे की किम्बरले खान है जो विश्व प्रसिद्ध है, सर्वाधिक हीरा निकलता है किम्बरले खान से। तो दक्षिण अफ्रीका में हीरे की किम्बरले खान है, कौन सी खान है, किम्बरले खान है, किम्बरले खान है, ठीक है। विश्व का 50% सोना यही है, दक्षिण अफ्रीका देश में विश्व का 50% सोना। विश्व का सबसे बड़ा हीरा कुलिनान, विश्व का सबसे बड़ा हीरा कौन सा, कुलिनान, इकतीस सौ छह कैरेट का। कितने कैरेट का, इकतीस सौ छह कैरेट का, जो दक्षिण अफ्रीका की प्रीमियम खान से ही निकला था। विश्व का सबसे बड़ा हीरा कुलिनान हीरा दक्षिण अफ्रीका की प्रीमियम खान से निकला था, इसी प्रीमियम खान से दक्षिण अफ्रीका की, ठीक है। इकतीस सौ छह कैरेट का, इकतीस सौ छह कैरेट का, ओके। और दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड्स घास के मैदान पाए जाते हैं। दक्षिण अफ्रीका में किसके मैदान पाए जाते हैं, वेल्ड्स घास के मैदान पाए जाते हैं। तो देखिए दक्षिण अफ्रीका हीरे की किम्बरले खान प्रसिद्ध है, विश्व का पचास प्रतिशत सोना यही होता है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा हीरा कुलिनान दक्षिण अफ्रीका की प्रीमियम खान से निकला था, याद होना चाहिए आपको। और दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड्स घास के मैदान पाए जाते हैं। अब दो दो जलप्रपात मुख्य है, भी बता दूं मैं आपको, प्रश्न पूछा गया यहाँ से भी।
विक्टोरिया झील है तो उसके पास है विक्टोरिया जलप्रपात। विक्टोरिया जलप्रपात अफ्रीका का सबसे ऊंचा जलप्रपात, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अफ्रीका का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा? विक्टोरिया जलप्रपात अफ्रीका का सबसे ऊंचा जलप्रपात प्रपात जो जाम्बिया के दक्षिण में जेम्बेजी नदी पर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद होना चाहिए। जेम्बेजी नदी पर, किस नदी पर है? जेम्बेजी नदी। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर है? जेम्बेजी नदी पर है ना। और अफ्रीका का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो जेम्बेजी नदी पर है, ठीक है। फिर बात करें स्टेनले जलप्रपात, यह है कांगो या जायरे नदी पर स्थित है अफ्रीका के अंदर, ठीक है। स्टेनले जलप्रपात कौन सी नदी पर है? जलप्रपात समझते हो, ऊपर पहाड़ से आया या जैसे पहाड़ है पानी आके फिर ऐसे गिरता सीधा सीधा, जानते हो सभी। तो स्टेनले जलप्रपात कांगो या जायरे नदी पर स्थित है, ठीक है। स्टेनले जलप्रपात कहाँ है? कांगो या जायरे नदी पर। एक प्रश्न भी पूछा गया बहुत बार, हॉर्न ऑफ अफ्रीका किसे कहते हैं? हॉर्न ऑफ अफ्रीका, हॉर्न बताते हैं, हॉर्न बजाते हैं हॉर्न। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका किसे कहते हैं? तो अफ्रीका के पूरी भाग को, अफ्रीका के पूरी साइड के भाग को क्या कहते हैं? हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं। या फिर उत्तर पूर्व आए ऑप्शन वो भी सही है, लेकिन मुख्यतः ये सही है ना। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका किसे कहते हैं? हॉर्न ऑफ अफ्रीका, अफ्रीका के पूर्वी भाग को। ये था अफ्रीका महाद्वीप, मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश की है। आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बताना, और वीडियो अगर पसंद आई तो शेयर जरूर करना, ठीक है। धन्यवाद।